जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर कारक, वचन और लिंग से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर दें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो कारक, वचन और लिंग से संबंधित यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन अपने जो हैं। आज का यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, गठरी शब्द है। तो गठरी शब्द क्या है ये बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या दिया गया है, तो ये है आपका अगला क्वेश्चन क्या है, उसके प्राण सूख गए। वाक्य में प्राण का वचन निर्धारित कीजिए, यानी कि यहाँ पर प्राण क्या है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन या इनमें से कोई नहीं। आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बहुवचन। प्राण क्या है, बहुवचन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, कविता का बहुवचन बताइए। कविता का बहुवचन यहाँ पर क्या होगा, कविता का बहुवचन आपसे पूछा है। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, ये हैं आपके चार विकल्प। कविता का बहुवचन क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर जो आपका है कविता का बहुवचन है कविताएं। क्या है, कविताएं आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार पूछा गया है कि अशोक ने पत्र पढ़ा, इस वाक्य में कौन सा कारक है। अशोक ने पत्र पढ़ा, इसमें कौन सा जो है वाक्य में कारक है, कर्ता, कर्म, अधिकरण या कारण, करण। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपका राइट आंसर विकल्प नंबर एक कर्ता आपका यहाँ पर सही आंसर है, कर्ता आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए ये है, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। पुल्लिंग शब्द, ये देखिए क्वेश्चन आपकी ये जो पूरे क्वेश्चन है जो पूछे ही गए क्वेश्चन है यहाँ पर आपके लिए इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, तो पांच का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि खटमल। खटमल आपका यहाँ पर सही आंसर, खटमल राइट आंसर है विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग बताना है। सुंदरता, काव्य, सौभाग्य, चंद। तो आपके यहाँ पर छह का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक सुंदरता। सुंदरता क्या है, स्त्रीलिंग है, याद रखना है, स्त्रीलिंग शब्द है सुंदरता। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग कौन सा शब्द है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात है। अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यहाँ पर, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखेंगे आप। और क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है यहाँ पर कि स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है, तो रचना, रचना आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, अगला क्वेश्चन ये रहा, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। पुल्लिंग बताना है, इच्छा, राष्ट्र, रक्षा या योग्यता, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है, यहाँ पर पुल्लिंग शब्द बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का बी राइट आंसर होगा, यानी कि राष्ट्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द है, यहाँ पर भी आपके लिए पुल्लिंग वचन, हानि, प्यास या बचत। क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि वचन। वचन जो है ये क्या है? पुल्लिंग शब्द है। पुल्लिंग शब्द आपको याद रखना है पुल्लिंग। निम्न में से पुल्लिंग शब्द यहाँ पर भी आपके लिए बताना है, आशा, अंबिका या आज्ञा या साला। ये दस ये आपका दसवां क्वेश्चन है, चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका डी यानी कि साला आपका यहाँ पर सही आंसर है, साला राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आचार्य का पुल्लिंग शब्द क्या होगा? आचार्य, शिक्षक, गुरु, आर्य, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर बताना है आचार्य। तो आचार्य का जो यहाँ पर पुल्लिंग शब्द होगा वह होगा आचार्य। क्या होगा? आचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, आचार्य आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्त्रीलिंग है? स्त्रीलिंग शब्द बताना है, मित्र, कार्य, कृपया या कृपा या त्योहार, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर बताना है और बारह का राइट आंसर होगा कृपा। कृपा जो है, कृपा ये क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है, स्त्रीलिंग शब्द है कृपा आपका राइट आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन है स्त्रीलिंग शब्द यहाँ पर बताना है, कौन सा है स्त्रीलिंग शब्द? क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर आप बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर स्त्रीलिंग शब्द धुआं, भत्ता, संध्या या धाबा। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि संध्या आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देख लें, ये है आपका क्या है, तपस्वी का स्त्रीलिंग क्या होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौदह और चौदह का सही आंसर यहाँ पर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तपस्वी का स्त्रीलिंग बताना है। तो चौदह का सही आंसर आपका विकल्प नंबर एक तपस्विनी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग है? चीन, देवनागरी, पी, पीतल या हिमालय, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ पर स्त्रीलिंग बताना है तो स्त्रीलिंग में आपका हो जाएगा देवनागरी, देवनागरी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, ऋषि का जो स्त्रीलिंग होगा भाई क्या होगा? ऋषि का स्त्रीलिंग बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सोलह है और ऋषि का स्त्रीलिंग क्या होगा? यहाँ पर चार विकल्प हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ऋषि का, ऋषि का आपका यहाँ पर सही आंसर है, ऋषि का आपका यहाँ पर क्या होगा? स्त्रीलिंग होगा। निम्न में से स्त्रीलिंग है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्रह में बताना है स्त्रीलिंग कौन सा है। सत्रह का राइट आंसर क्या होगा? चार विकल्प दिए गए हैं। तो ठकुरानी, ठकुरानी जो है ये क्या है, ये शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। निम्न में से पुल्लिंग शब्द है, पुल्लिंग शब्द कौन सा है? नहर, आय, व्यय या घास, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर बताना है।
अठारह का राइट आंसर है व्यय। व्यय आपका यहाँ पर सही आंसर है। व्यय क्या है? ये आपका पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग नहीं है। देखिए नहीं है, नहीं है तो कौन सा नहीं है यहाँ पर बताइए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर बताना है। पानी, ए, ए, यानी कहानी या रानी। तो देखिए यानी भी है आपका स्त्रीलिंग, रानी भी है, कहानी है, पानी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। पानी आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, ये स्त्रीलिंग नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग कौन सा है? दूध, मट्ठा, मक्खन, छाछ। तो स्त्रीलिंग कौन सा है? क्वेश्चन नंबर बीस का सही आंसर क्या होगा? छाछ। छाछ आपका यहाँ पर सही आंसर है, छाछ राइट आंसर है। निम्न लिखे शब्दों में स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग यहाँ पर भी आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर बताना है। डोर, रस्सा, धागा या सूत। तो डोर जो शब्द है, डोर शब्द ये क्या है? ये स्त्रीलिंग है। क्या है? स्त्रीलिंग है, ये याद रखिए। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग बताना है अब आपके लिए यहाँ पर। आशा, क्षमा, कष्ट, सेना। तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर बाईस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह है विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि कष्ट आपका ये जो शब्द है ये क्या है? पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द बताना है यहाँ पर। विवाद, रूप, सार या आय। तो ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का सही आंसर बताइए। ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या होगा? तो आय आपका सही आंसर है। आय शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। आय शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है ग्रह, पत्ता, चंदन, सभा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, चौबीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि सभा। सभा क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द है, तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सही आंसर बताना है। क्षमा, क्षेत्र, घटना, रीति। तो पुल्लिंग शब्द है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर सी यानी कि क्षेत्र आपका सही आंसर है, क्षेत्र राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कर्म कारक का चिन्ह है, कर्म कारक का चिन्ह है, तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का सही आंसर क्या होगा? को, को आपका यहाँ पर सही आंसर है, को राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, रमा विद्यालय से घर जाती है में कारक कौन सा है? अपादान, कर्म, कर्ता, संबंध, ये चार विकल्प हैं। रमा स्कूल से घर जाती है, इसमें जो कारक है वह है आपका कौन सा? अपादान। अपादान यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तो कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं और इसमें जो कारक है वह अधिकरण, अधिकरण आपका यहाँ पर सही आंसर है। अधिकरण जिन्होंने बताया है अधिकरण कारक है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो देखिए क्वेश्चन नंबर उनतीस, राजा सेवक को कंबल देता है, कौन सा कारक प्रयुक्त है? कर्म कारक, संप्रदान कारक, संबंध कारक या कर्ता कारक?
क्वेश्चन नंबर उनतीस है और संप्रदान कारक आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राम की गाय चरती है वाक्य में प्रयुक्त कारक है। राम की गाय चरती है तो इसमें कौन सा कारक है? तीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि संबंध कारक। सम, संबंध कारक आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? अपादान, कर्म, संप्रदान या करण कारक। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का सही आंसर बताना है। थर्टी वन का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी कर्ण कारक। कर्ण, कर्ण कारक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है ये आपके लिए बत्तीस में बताना है। बत्तीस का राइट आंसर क्या हुआ है? यहाँ पर एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। और स्त्रीलिंग शब्द बताना है, मित्र, अध्याय, उपहार या सूचना। तो बत्तीस का सही आंसर होगा आपका सूचना। सूचना क्या है? ये ये स्त्रीलिंग शब्द है। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? देखिए नहीं है तो नहीं में कौन सा आ जाएगा, वह कौन सा शब्द है जो स्त्रीलिंग नहीं है? तो बताइए क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर तैतीस का? तो निराला। निराला आपका जो है स्त्री स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? रत्न, नकल, मोती, बचपन, ये चार विकल्प हैं। ये देखिए क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, हर क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके। तो कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो स्त्रीलिंग है पूछा है चौंतीस में, तो आपका सी राइट आंसर है नकल। नकल आपका यहाँ पर सही आंसर है, स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन है, सदा बहुवचन में प्रयुक्त होता है। सदा बहुवचन में क्या प्रयुक्त होता है? दर्शन, घर, प्रत्येक या मुनि। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक, दर्शन आपका सही आंसर है, दर्शन राइट आंसर है। सदा बहुवचन में प्रयुक्त होता है। सदा बहुवचन में क्या प्रयुक्त होता है? तो ये आपके लिए बताना है, लड़का, प्राण, घोड़ा या वधु, ये चार विकल्प है। सदा बहुवचन में, सदा बहुवचन में प्रयुक्त होता है तो आपका छत्तीस का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि प्राण आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, को किस कारक का चिन्ह है? को किस कारक का चिन्ह है? अभी आपने पढ़ा है, यहाँ पर ऊपर बताया था। तो जो को है यह किस कारक का चिन्ह है? तो सैंतीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर कर्म कारक का। कर्म कारक यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर, निम्न शब्द में अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह है कौन सा है? को, के लिए, में, पर, का, की, रे, री, ये बताइए। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मैं और मैं पर, ये जो है आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर बताइए, कौन सी जोड़ी सही नहीं है? बेटी बेटियां, डिबियां डिबिया या श्रोता श्रोतागण, वधु वधुए। तो आपका जो सही आंसर यहाँ पर होगा वह विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। ये जोड़ी सही नहीं है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर डी राइट आंसर। पुस्तक रखी है वाक्य में वचन है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन या त्रिवचन। तो क्वेश्चन नंबर 40 का सही आंसर बताना है एक वचन। पुस्तक रखी है, पुस्तक रखी है, तो इसमें एक वचन आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। शिक्षक का बहुवचन होगा, शिक्षक, शिक्षक का बहुवचन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 41 का सही आंसर बहुत ही सरल क्वेश्चन है, क्या है इसका सही आंसर? तो शिक्षकगण आपका यहाँ पर सही आंसर है, शिक्षकगण आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, शिक्षकगण राइट आंसर है। कवि शब्द का बहुवचन होगा, कवि शब्द का यहाँ पर बहुवचन क्या होगा? कवि, कवियों, कवियां, कवियों। तो ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 42 है, 42 का सही आंसर है आपका कवियों, कवियों का बहुवचन, सॉरी कवि शब्द का बहुवचन कवियों राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस शब्द का एक वचन और बहुवचन रूप समान होता है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका एक वचन और बहुवचन दोनों क्या होता है, समान होता है। जल का, रोटी या कल, कली या गुणिया। तो 43 का सही आंसर है जल, जल आपका सही आंसर है, जल आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस शब्द का एक वचन बहुवचन रूप समान होता है? ये भी आपका महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर है 44, 44 का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या है? तो 44 का सही आंसर आपका आदमी, आदमी आपका राइट आंसर है। इसका एक वचन और बहुवचन रूप जो है समान होते हैं, विकल्प नंबर डी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन देखिए, को और के लिए किस कारक के चिन्ह है? को और के लिए ये जो है किस कारक के चिन्ह है? क्वेश्चन नंबर 45 है, 45 का सही आंसर है विकल्प नंबर 1 यानी कि संप्रदान। संप्रदान आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर 1 राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, लड़का पेड़ से गिरा, इस वाक्य में कारक बताइए। लड़का पेड़ से गिरा संप्रदान कारक है, अपादान कारक है, कर्म कारक है, कर्ता कारक है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर छियालीस, छियालीस का सही आंसर अपादान कारक, अपादान कारक आपका यहाँ पर सही आंसर है, अपादान कारक। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में कारक है। पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है बताइए। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, सैंतालीस का अधिकरण कारक आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर आपका यहाँ पर है। कारक के कितने भेद हैं ये बताना है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 48 का सही आंसर बताइए, कारक के कितने भेद हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है अपने, 7 8 9 12, तो आपका सही आंसर है 8, 8 आपका राइट आंसर है। कारक के कितने भेद हैं, 8 भेद हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, भूखे को अन्न दो वाक्य में कारक है, भूखे को अन्न दो, तो इसमें कौन सा कारक होगा, कर्ता, कर्म या संप्रदान या अधिकरण।
क्वेश्चन नंबर है आपका उनचास, उनचास का सही आंसर है आपका क्या है? विकल्प नंबर बी संप्रदान। संप्रदान आपका यहाँ पर सही आंसर है, संप्रदान राइट आंसर। साधु आ रहे हैं वाक्य में, साधु वचन निर्धारित कीजिए। साधु मतलब साधु जो है, इन साधु में कौन सा वचन होगा? एक वचन, दो वचन, बहुवचन, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर पचास है, सभी लोग एक बार यहाँ पर पचासवां क्वेश्चन है तो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। और आपका यहाँ पर साधु आ रहे हैं वाक्य में, साधु वचन निर्धारित कीजिए। आपका राइट आंसर है बहुवचन। बहुवचन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी भाषा में वचन कितने हैं? हिंदी भाषा में वचन बताना है कितने हैं, तो बताइए। तीन, दो, चार, पाँच। क्वेश्चन नंबर पचास इक्यावन क्वेश्चन है, इक्यावन का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर क्या होगा? तो हिंदी भाषा में वचन कितने हैं, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, दो आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, देखिए इसको थोड़ी सा यहाँ पर हम्म ये देखिए, चिड़िया शब्द का प्रयोग बहुवचन में क्या होता है? क्या होता है ये आपके लिए बताना है। बहुवचन में पूछा है, क्वेश्चन नंबर बावन है, यूपी टे, यूपी टी, टेट में पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बावन का राइट आंसर जो है, चिड़िया शब्द का बहुवचन होगा चिड़िया। चिड़िया शब्द का बहुवचन, चिड़िया शब्द का प्रयोग बहुवचन में क्या होता है? तो चिड़िया होता है। बिल्कुल सही सेम आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से एक वचन है, एक वचन है प्राण, ओठ, दर्शन, तेल, ये चार विकल्प हैं। एक वचन क्या है यहाँ पर? एक वचन बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का राइट आंसर, एक वचन में आपका तेल सही आंसर है, तेल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पति शब्द का अभिव्यक्ति बहुवचन होता है तो क्या होता है ये आपके लिए बताना है। पतियों या पतियों या पति या पतिये, तो ये आपके चार विकल्प हैं। चौवन का सही आंसर बताना है। चौवन का सही आंसर पतियों, पतियों आपका यहाँ पर विकल्प नंबर आपका एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दोनों वचनों में समान रहता है? कथा, लता या सरसों या कुर्ता। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन है, दोनों वचनों में समान रहता है कौन सा शब्द है? तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर पचपन का विकल्प नंबर एक कथा, कथा आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है? दर्शन, लता, नारी, गाय। तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर बताना है कि किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है। तो छप्पन का सही आंसर है दर्शन। दर्शन का जो प्रयोग होता है सदैव बहुवचन में होता है, विकल्प नंबर एक सही आंसर है। निम्नलिखित विकल्पों में से एक वचन शब्द कौन सा है? एक वचन शब्द बताइए। दर्शन है, घरों है, नदी है, लताओं है। क्वेश्चन नंबर संतावन का सही आंसर क्या होगा?
संतावन का सही आंसर बताना है तो नदी आपका राइट आंसर है। नदी एक वचन आपका शब्द है ये, नदी विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किसका प्रयोग सदा एक वचन में होता है? एक वचन में घर, नदी, साधु या प्रत्येक, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं, नदी, साधु, प्रत्येक, घर। तो किसका प्रयोग सदा एक वचन में होता है? तो अंठावन का सही आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि प्रत्येक का, प्रत्येक शब्द का सदैव एक वचन में जो है सदा प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, बहुवचनवाची अवयव है। बहुवचनवाची अवयव कौन सा है? क्वेश्चन नंबर उनसठ है अपना यहाँ पर, उनसठ का सही आंसर है आपका माँ, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। डी जिन्होंने बताया है उनसठ का, उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, सदा एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है जो एक वचन में सदा प्रयुक्त होता है? पौधा या सहायता, पुस्तक, लड़का। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा साठ का विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है साठ का, यानी कि सहायता आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। चाकू शब्द का बहुवचन क्या होगा? बहुत ही सरल क्वेश्चन पूछा है आपसे, चाकू शब्द का बहुवचन बताना है। तो बिल्कुल सही, इकसठ का सही आंसर है आपका डी यहाँ पर राइट आंसर है। चाकू का चाकू जो है आपका सही आंसर है। तो अगला क्वेश्चन है, खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए। खूंटी, क्वेश्चन नंबर बासठ का सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर बासठ का सही आंसर है क्या है? बिल्कुल सही सरल क्वेश्चन है। खूंटी शब्द का खूंटियां आपका यहाँ पर बहुवचन में हो जाएगा खूंटियां। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुवचन है? बहुवचन है पौधा, प्राण, लड़का, पुस्तक। तो आपका सही आंसर तिरसठ का विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि प्राण आपका सही आंसर है। प्राण जो शब्द है ये क्या है आपका? ये आपका शब्द है बहुवचन। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी बताया है उनका यहाँ पर बहुत सही राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर जो भी यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, कारक और वचन और आपके किससे लिंग से संबंधित, कारक वचन और लिंग से संबंधित, ये अपना यहाँ पर टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। तो अब आगे यहाँ पर अपन पढ़ेंगे, आगे अपना जो टॉपिक रहेगा उससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे। आप आपके जो है बहुत सारे यहाँ पर आपके टॉपिक कवर, कवर करवा दिए गए हैं। तो आपके यहाँ पर टॉपिक बाय टॉपिक यहाँ पर सबसे पहले भाषा और बोली, फिर आपसे यहाँ पर संधि, फिर समास, अब कारक वचन लिंग हो गए। अब आगे और अपना जो अगला टॉपिक रहेगा उससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।